हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं ashok leyland share की, जो कि आप जानते हैं कि ये जो है कंपनी इंडिया की ईवी के क्षेत्र में उभरती हुई एक बहुत बड़ी कंपनी है। साथ ही साथ जो हैवी व्हीकल्स होते हैं उस क्षेत्र में काम करने वाली Tata motors है, उसके बाद ये दूसरी सबसे बड़ी कंपनी है। और इसकी सप्लाई जो होती है वो न केवल बड़े-बड़े कंपनियों में होती है, जब बल्कि इंडियन आर्मी को भी ये अपने बसें और ट्रकें सप्लाई करता है। तो हम इसके बारे में आज डिटेल से चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि इसने 9 नवंबर को अपना Q2 का रिजल्ट जारी किया था और साथ ही साथ इसने कुछ और अदर्स अपडेट भी दिए थे जिसको हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और इसका जो Q2 का रिजल्ट आया है उसको फ़िलहाल हम डिटेल से पढ़ने वाले हैं और जानने की कोशिश करने वाले हैं कि ये जो रिजल्ट आया है वो कैसा आया है, और ये भी देखेंगे कि इसका जो है मार्केट पर कैसा प्रभाव पड़ा है, क्योंकि ये 9 नवंबर को चूँकि इसका रिजल्ट जारी हुआ था, लेकिन उसके बाद एक दिन मार्केट चला भी था, तो हम इसको मार्केट का प्रभाव भी देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं जो फिलहाल रिजल्ट जारी हुआ है वो 9 नवंबर को जारी हुआ है और इससे संबंधित डेटा नीचे दिए गए हैं। फिलहाल रिजल्ट दिखाई दे रहा है, ये जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट है और इसमें हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट की बात करेंगे कि जो, क्योंकि जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट होता है उसमें अदर जो सब्सिडरीज कंपनियां होती हैं उसका भी डेटा शामिल होता है, साथ ही साथ स्टैंड अलोन भी डेटा इसमें शामिल होता है। ये जो सारे के सारे आप डेटा देख रहे हैं, ये सारे के सारे डेटा जो है करोड़ में दिए गए हैं। और इसमें चूँकि ये जो है छोटा-छोटा आप दिखाई दे रहा होगा तो इसको थोड़ा सा आप ध्यान से देने की, देखने की कोशिश करिएगा। और ये जो सेगमेंट दिखाई दे रहा है ये सितंबर माह का सेगमेंट है और पिछले क्वार्टर यानी जून माह का सेगमेंट का है और ये पिछले साल सितंबर माह का सेगमेंट था, सितंबर 2022 का सेगमेंट है। अगर हम सबसे पहले इसके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए इसका जो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन फिलहाल जो रहा है वो इस क्वार्टर में रहा है ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ का, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में ये था 9,600 करोड़ का। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि इसका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में गजब की वृद्धि दिखाई दे रही है ईयर ऑन ईयर बेस पे, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी इसमें अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है। और ये नौ हज़ार छः सौ इक्यानवे करोड़ से बढ़ के फिलहाल ये ग्यारह हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ पे पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। यहीं पे बात कर लें इसके टोटल इनकम की, तो इसका जो टोटल इनकम आप देख रहे हैं ये फ़िलहाल ग्यारह हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ का होता हुआ दिखाई दे रहा है सितंबर 2023 के क्वार्टर में, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में ये नौ हज़ार छः सौ बीस करोड़ के आसपास था। तो इस हिसाब से आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसमें अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है इसके टोटल इनकम में। जबकि अगर हम क्वार्टर क्वार्टर बेस पे बात करें तो यहाँ पे जो क्वार्टर बीता है जून क्वार्टर यानी जून 2023 में, इसमें संतानवे सौ पैंतीस करोड़ का टोटल इसको इनकम हुआ था, जो कि फ़िलहाल बढ़ के ये ग्यारह हज़ार चार सौ तिरसठ करोड़ पर पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आप देखिए कि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी इसने गजब का परफॉर्मेंस निकाल के दिया है टोटल इनकम के सेक्टर में। अब हम अगर बात करें इसके टोटल एक्सपेंस की, तो इसका जो टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर में रहा है वो दस हज़ार पाँच सौ करोड़ का रहा है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में नौ हज़ार सतासी करोड़ का रहा था। अर्थात सितंबर 2022 में जहां ये नौ हज़ार दो सौ सतासी करोड़ का था, वो फिलहाल बढ़ के दस हज़ार पाँच सौ करोड़ पर पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। जबकि अगर हम पिछले जून क्वार्टर की बात करें, यानी जून 2023 की बात करें, तो यहाँ पे आप देखिए ये इसका जो टोटल एक्सपेंस रहा था वो फ़िलहाल नौ हज़ार चौंसठ करोड़ का रहा था, जो कि फ़िलहाल बढ़ के एक दस हज़ार पाँच सौ पर पहुँचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इस हिसाब से आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर बेस पे भी इसका जो टोटल एक्सपेंस है वो बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी ये फ़िलहाल बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स की, अर्थात जो टैक्स देने से पहले जो टोटल एक्सपेंस और टोटल इनकम का जो अंतर होता है उसको निकालने के बाद जो प्रॉफिट बचता है उसे प्रॉफिट बिफोर टैक्स कहते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स फिलहाल दिखाई दे रहा है सितंबर 2023 के क्वार्टर में वो 9027 करोड़ का टोटल दिखाई दे रहा है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में 344 करोड़ का था। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि लगभग दो से तीन गुना वृद्धि दिखाई दे रही है इसके प्रॉफिट बिफोर टैक्स में ईयर ऑन ईयर। जबकि अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर बात करें तो ये छः हज़ार अस्सी करोड़ के आसपास से बढ़ के फिलहाल ये नौ हज़ार सत्ताईस करोड़ के आसपास होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ईयर ऑन ईयर बेस पे तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखा रहा है, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिखाते हुए नज़र आ रहा है प्रॉफिट बिफोर टैक्स में। अब हम अगर बात करें इसके ओरिजिनल प्रॉफिट, जिसे हम प्रॉफिट फॉर द पीरियड या ईयर कहते हैं, या इसे हम नेट प्रॉफिट के नाम से भी जानते हैं, जिसे हम वास्तविक प्रॉफिट कहते हैं, क्योंकि इसमें से जो भी खर्चे होते हैं सारे घटाने के बाद, वो टैक्स से रिलेटेड खर्चा हो या कोई अन्य हो, वो सारे घटाने के बाद जो प्रॉफिट बचता है वही ओरिजिनल प्रॉफिट होता है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो ओरिजिनल प्रॉफिट फिलहाल इसका दिखाई दे रहा है वो इस क्वार्टर में यानी सितंबर 2023 के क्वार्टर में पाँच सौ उनहत्तर करोड़ का दिखाई दे रहा है, जो कि पिछले सेम क्वार्टर में यानी सितंबर 2022 में ये एक सौ पचासी करोड़ के आसपास था। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसका जो परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है वो गजब का परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है और ये लगभग दो से तीन गुने की वृद्धि फिलहाल इसमें दिखाई दे रही है ईयर ऑन ईयर बेस पे। जबकि अगर हम क्वार्टर क्वार्टर बेस पे बात करें तो इसमें मामूली सी गिरावट दिखाई दे रही है और ये पाँच हज़ार चौरासी करोड़ से घट के फ़िलहाल पाँच हज़ार उनहत्तर करोड़ पे आ गया है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। अर्थात जहां जून क्वार्टर 2023 में ये पाँच हज़ार चौरासी करोड़ का इसका टोटल नेट प्रॉफिट हुआ था, वो फिलहाल घट के पाँच हज़ार उनहत्तर करोड़ पे आता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात कर ले यहीं पे इसके अर्निंग पर शेयर की, तो यहाँ पे आप देखिए इसका जो अर्निंग पर शेयर है वो ईयर ऑन ईयर बेस पे तो ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दिखाई दे रहा है, जो कि 0.56 से बढ़ के ये फिलहाल 1.79 पे होता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे इसमें मामूली सी गिरावट देखी जा रही है। तो इस हिसाब से अगर हम बात करें तो ये जो क्यू टू का ये जो रिजल्ट आया है ashok leyland ने पेश किया है, वो ईयर ऑन ईयर बेस पे तो ज़बरदस्त रिजल्ट निकल के आया है, लेकिन ये क्वार्टर क्वार्टर बेस पे ये एक फ्लैट परफॉर्मेंस दिखाते हुए नज़र आ रही है। और जिस तरीके से इसे लगातार आर्डर पे आर्डर मिल रहे हैं, अभी हाल ही में इसे गुजरात सरकार से आर्डर मिला है, तमिलनाडु सरकार से आर्डर मिला है, जिसका वीडियो हमने बनाया हुआ है, इसको हम इसके एंड स्क्रीन में दे देंगे, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो उसी हिसाब से ये कंपनी आने वाले समय में क्यू थ्री का रिजल्ट और और क्यू फोर का जब रिजल्ट पेश करेगी तो उसमें अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाते हुए भी नज़र आ सकती है। हालांकि ये जो क्वार्टर क्वार्टर बेस पे इसने फ्लैट परफॉर्मेंस दिखाया है वो आने वाले समय में सुधरता हुआ नज़र आएगा। और जिस हिसाब से इलेक्ट्रिक बाइक, इलेक्ट्रिक गाड़ियों की डिमांड बढ़ रही है, चाहे वो हैवी व्हीकल्स हो चाहे वो पैसेंजर व्हीकल्स हो, उसमें इस कंपनी का एक तरीके से तूती बोलती है। और ये टोटा Tata motors को एक तरीके से पछाड़ने के लिए भी ये वर्तमान में तैयार हो रही है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे इसके सेगमेंट वाइज जो रेवेन्यू हुआ है उसकी, क्योंकि ये देखना बहुत ज़रूरी होता है कि ये जो जिस सेक्टर में काम करती है उस सेक्टर में इसका कहाँ से कितना परफॉर्मेंस आ रहा है। तो जो कमर्शियल व्हीकल्स हैं जिसमें ये इसका मेन बिजनेस है, वहाँ से आप देखिए कि अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाते हुए नज़र आ रही है और ईयर ऑन ईयर बेस पे इसमें अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है। और सतासी सौ अड़तीस करोड़ से फिलहाल बढ़ के दस हज़ार दो सौ अंठानवे करोड़ पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाती हुई नज़र आ रही है। वहीं अगर हम बात करें इसके फाइनेंशियल सर्विस की जो कि ये प्रोवाइड करती है, उसमें भी अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है और ये आठ सौ बासठ करोड़ से बढ़ के ग्यारह ग्यारह सौ इकतीस करोड़ पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है ईयर ऑन ईयर बेस पे। और क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी ये ठीक ठाक परफॉर्मेंस दिखाती हुई नज़र आ रही है। अब हम अगर बात कर लें इसके कुछ सब्सिडीज कंपनियों के माध्यम से ये चूँकि ये काम करती है, ये जो ashok leyland share है और ये हिंदुजा ग्रुप की इसकी एक सब्सिडी कंपनी भी है। तो यहाँ पे आप देखिए इसकी जो सब्सिडी कंपनियाँ हैं वो हिंदुजा जो लेलैंड फाइनेंस लिमिटेड सर्विस है वो सब्सिडीज है, गल्फ एसले मोटर्स है, ग्लोबल टीवीएस बस है, एचएलएफ है सर्विस है, ऑपरेट प्ले पीएलसी है, ashok leyland जो चिली में ये काम करती है, नाइजीरिया में काम करती है, जो अल्बोनेर इंडिया प्राइवेट लिमिटेड है, अल्बोनेर जो है जीबीएच है, ashok leyland यूएई में ये काम करती है, जो एसले एविएशन लिमिटेड है, हिंदुजा टेक लिमिटेड है, विश्वा बस है, ग्रो डिजिटल है, OHM global mobility private limited के में भी ये काम करती है। साथ ही साथ कंपनी ने कुछ जो ज्वाइंट वेंचर करके भी रखे हैं उसके अगर हम बात कर लें तो ये ashok leyland जॉन जो डीरे कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट कंपनी है उसके साथ ये ज्वाइंट वेंचर करके रखी है। एसले जो अल्टीमेट इंडिया लिमिटेड है उसके साथ ये ज्वाइंट वेंचर करके रखी है। साथ ही साथ इसके कुछ एसोसिएट्स भी कंपनियाँ भी हैं जो कि जिसके माध्यम से ये काम करती है। ये ashok leyland defence system limited है जो कि डिफेंस सेक्टर में काम करता है और मंगलम रिटेल सर्विस है। और साथ ही साथ जो लंका ashok leyland पीएलसी है उसमें उस ये भी एसोसिएट के माध्यम से ये काम करती है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं इसका कुनबा भी कितना बड़ा है और साथ ही साथ ये न केवल इंडिया में व्यापार कर रही है बल्कि पूरे विश्व में भी ये अपनी व्यापार को बढ़ाने में आगे आ रही है। जिस दिन Q2 का रिजल्ट जारी हुआ था उस दिन एक और बहुत बड़ा अपडेट निकल के आया था और वो अपडेट ये था कि ये जो कंपनी है वो अपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे लगभग 1200 करोड़ रुपए खर्च करने जा रही है। उसके बारे में इसने पूरी डिटेल से बताया था। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Ashok Leyland to invest 1200 crore in switch दो infusion of fund of expansion, product portfolio, research and development and operation में। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि रिसर्च एंड डेवलपमेंट के साथ साथ जो ऑपरेशंस ये चला रही है, जो जिस क्षेत्र में ये काम कर रही है उसमें ये 1200 करोड़ का इन्फ्यूजन करने वाली है और उसके बारे में ये पूरा डिटेल से यहाँ पे जानकारी दे रहे हैं कि ये पूरा क्या करने वाले हैं। तो यहाँ ये जो 1200 करोड़ का ये जो प्रोजेक्ट ये लॉन्च कर रहे हैं रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में, ऑपरेशंस के क्षेत्र में, उसमें ये यूके और इंडिया में फ़िलहाल ये काम करने वाले हैं। इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ये जो ईवी जो लाइट कमर्शियल व्हीकल्स है उस क्षेत्र में ये अच्छा खासा ग्रोथ दिखाते हुए नज़र आ रहे हैं। तो इस हिसाब से आप देखिए जो कंपनी है जिस हिसाब से ग्रोथ कर रही है और चूँकि अभी अनाउंस करी है कि 1200 करोड़ का ये इन्वेस्ट करने जा रही है, इन्फ्यूजन करने जा रही है रिसर्च एंड डेवलपमेंट के साथ साथ ऑपरेशन पे, उस हिसाब से जो आने वाले समय में आप देखेंगे ये जो कंपनी है फ़िलहाल जो एक सौ छिहत्तर रुपये के आसपास ट्रेड कर रही है, ये इतने में नहीं मिलने वाली, क्योंकि ये जिस तरीके से लगातार ग्रोथ पे ग्रोथ दिखा दे रही दिखाई दे रही है वो Tata motors को भी बीट करने की क्षमता रखती है। अब हम अगर बात करें कि Ashok Leyland जो लिमिटेड शेयर है जिसका Q2 का रिजल्ट आया है, चूँकि ये Q2 का रिजल्ट 9 नवंबर को आया था तो मार्केट ने इसे कैसे लिया है, तो यहाँ पे आप देखिए जो 10 नवंबर का कारोबार हुआ था उसमें इसमें 2% की तेज़ी दिखाई दी थी, जो ये बता रहा है कि ये जो कंपनी है इसके रिजल्ट को मार्केट ने पॉजिटिव वे में लिया है और ये फिलहाल एक तरीके से 2% की तेज़ी दिखाते हुए एक सौ तिहत्तर रुपये पचहत्तर पैसे पे फिलहाल बंद हुआ था। तो इसको मार्केट को फिलहाल ये रिजल्ट पसंद आता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अगर हम बात करें पाँच दिन की चार्ट पैटर्न की तो ढाई परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है, एक महीने में माइनस में आधे परसेंट का, जबकि छः महीने की अगर हम बात करें तो सौ परसेंट का रिटर्न निकाल के दे चुका है। ईयर टिल डेट में हालांकि सत्रह परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है, लेकिन अगर ये एक साल की बात करें तो चौदह परसेंट का ही रिटर्न दे पाया है। पाँच साल की बात करें तो पाँच साल में ये चौ चौंसठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दिया है। लेकिन इसमें टर्न अराउंड तब आया है जब ईवी से संबंधित चीज़ें निकल के आई हैं, जो इलेक्ट्रिक बस हैं, इलेक्ट्रिक चीज़ें हैं, उससे संबंधित जो चीज़ें निकल के आई हैं, उसके बाद इसमें टर्न अराउंड आना शुरू हो गया है। और आने वाले समय में आप देखेंगे कि 2030 जाते जाते ये बहुत और बड़ी कंपनी बनती हुई नज़र आएगी। यहीं पे अगर हम बात कर लें कि 10 नवंबर को कारोबार कैसा हुआ था, तो इसमें जो रिजल्ट आने के बाद जो पहला जो कारोबार हुआ था वो लगभग आठ लाख का टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, जिसमें से लगभग ढाई लाख के आसपास शेयर डिलीवरी के रूप में उठा लिए गए थे, जो कि लगभग तीस से इकतीस परसेंट डिलीवरी उठाई गई थी। जो ये बता रहा है कि इसमें जो ट्रेडर हैं उसने अच्छा खासा इस रिजल्ट का फ़ायदा उठाया और प्रॉफिट लेके निकल गए और मात्र मात्र तीस परसेंट से इकतीस परसेंट ही डिलीवरी फ़िलहाल इसमें उठाई गई। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है वैसे ही आपको समय समय पर मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।